नमसकार सर्वमित्रोने, एज्जु सफर परिवार्वती हुमकेश डेरवल्या आप सर्वमित्रोनू, आजना दिन वीशेश, व्यक्ति विशेशना विडियोमा हार्दिक स्वागत करुछू, आज ये तारिक थाय चे 20 ओक्टोबर, अने 20 ओक्टोबर एटले एवा साहित्यका एटले गुजरात नी प्रथम महा नवल ज्यानू नाम छे सरस्वती चंद्र, तो त्यमना लेखक पन छे, एमनीवात करीशू, अने विश्व ओस्टियो पोरोसिस दिवस पन आजे उजवई रेयो छे, अने विश्व आकडा दिवस, एटले के वल्ड स्टेटेक स्टिक्स डे पन आजे उजवई रेयो छे, एटले बे महत्वना दिवसो, अने एक साहित्यकार, तो चालो सव प्रथम आपने शरुवात करिये साहित्यकार थी, 20 ओक्टोबर, पंडित यूगीन साहित्यकार येवा गोवर्दन राम त्रिपाठी नो आजे जन्मदिवस छे, इमेज मा त पात करिये, तो जन्म, 20 ओक्टोबर, 1855 ना रोज, नडियाद मुकामे थाय छे, अने नडियाद येटले कई नगरी तरीके उलखवमा आवे छे, याद होई तो निचे कमेंट शेक्षन मा लखी वालो, गोवर्दन राम त्रिपाठी नो पुरुनाम शे, गोवर्दन राम म मा दवराम त्रिपाठी, अने तेवो नू उपनाम, याद राखे, पंडित यूगना पुरोधा, जगत साक्षर, साक्षर वर्य औने गुन्जन आ त्यमना उपनाम छे, फरी एक्वार, पंडित यूगना पुरोधा, जगत साक्षर औने साक्षर वर्य औने गुन्जन साहित्यकार छे अही थी प्रश्ण बने मित्रों करन के गांधी युगना साहित्यकारो अलग आवे साक्षर युगना साहित्यकारो अलग प्राचिन युगना साहित्यकारो क्या नीचेना माथी क्यों साहित्यकार कोई करन सर अलग पड़े छे एने अंदर जो साक्षर के पंडित युग ना चार साहित्यकारो माथी त्रन्ना नम आप्या आशे औने एक अर्वाचीन युग नो साहित्यकार होई तो हवे पचीना प्रेश्णो आ रितेपन कुछा शे माटे याद रखे के पंडित युग अथवतो साक्षर युग अथवतो गोवर्धन युग एना जानिता गुजराती सहित्यकार अने त्यमना काका मनसुख लाल त्रीपाठी जेवो सुधारक युगना सहित्यकार हता नान पंठीज तेवोने वाच्वानों कुबज शोक हतो अध्यक्षपणा नीचे योजा येली भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस सम्मेलन मा महत्वना सब्याता आपन याद रखे के वर्ष 1902 मा अध्यक्षपणा येठल आ भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस सम्मेलन योजाई गई होतु अने त्याना एक महतोना सब्यतरिके गोवर्दन राम त्रिपाठी अने वर्ष 1905 आ वाक्य माचु ए पहला आ इमेद जोईलू गुजराती साहित्य परिशद स्थापना क्यारे थाई छे? 1905 मा अने ज्यारे स्थापना थाई छे त्यारे त्यना प्रमुख पदे पन गोवर्दन राम त्रिपाठी बिराजे छे जो वर्ष 1905 मा अमदावादनी पहली गुजराती साहित्य परिशद ना प्रमुख रहा आता कौन गोवर्दन राम त्रिपाठी कौलेज कारदर्म्यान कावियर रचना करवानो अने लेखो लखवानो त्यमने प्रारम करियो ओतो त्येवो ये गुजराती बाषानी प्रथम महा नवल कथा सरस्वती चंद्र भाग एक्थी चार मा वहिचायली छे त्ये लखी छे औने ए आ मुझब भागो मा वहिचायली छे चलो मित्रों, चारे भाग ना नाम आपूछू कारणके सरस्वती चंद्र भाग एक्थी चार मा वहिचायली एक महा नवल कथा छे एनो प्रथम भाग कईयो छे हो तमारी समक्ष वीडियो आगल लई जाओ, ए पहला नीचे कमेंट शेक्षिन मा आ प्रथम भाग नू नाम लखी वालों चालों, परिक्षय माटे खास अगत्तिनी वात आ छे सरस्वती चंद्र भाग एक, एनु नाम चे बुद्धी दन्नो कारबार सरस्वती चंद्र भाग बे, एनु नाम चे गुण सुंद्रीनु कुटूम जाल सरस्वती चंद्र भाग तरण, रत्न नगरीनु राज्य तंत्र अने सरस्वती चंद्र भाग चार, सरस्वती चंद्रनु मनोराज्य अने पुर्णा होते तो मित्रो परिक्ष्या माटे एटला अगत्यना शब्दो छे क्या आतो तमे गोखी जवाल जो आशरे अड़ार्सो प्रुष्टमा विस्तरेली आ महानवल कथाने पुराण पंडित युगनु महाकाविया महानवल वगेरे रूपे उलखाववमा आवी छे अने सरस्वती चंद्र महानवल कथाना आधारे वर्ष ओगनिसोने बौत्तिर मा गुण सुंद्री नो कर संचार नामने एक गुजराती फिल्म पन बनी हेती सरस्वती चंद्र नवल कथा पर्थी संजै लिला बनसाली द्वारा हिंदी दारावाहिकनु पान निर्मान थायलू अने त्यमाज हिंदी फिल्मा सरस्वती चंद्र हिंदी फिल्मा सरस्वती चंद्र ओगनिसोने अडशट ना दिगदर्शत गोविन सरया छे आपने याद राखे कि तेम जुओ छो के एक फिल्म बनी छे एक तारावाहिकनु निर्मान थायू छे अने गुजराती फिल्मा पन बनी छे गुण सुन्द्रीनो घर संचार इमेज मा तमे ते फिल्मनु पौश्टर पन जोई शको छो अने आ उप्रांत तेनो दिर्क काविय संग्र स्ने मुद्रा पन खुब जानितो छे जे पोतानी पत्नीना तथा लिलावती जिवनकला तेमनी दीकरी लिलावतीना अकाले अवसान निमीते लखायल नाटक छे तो आपन याद राखे के स्ने मुद्रा अने लिलावती जिवनकला कोणना साहित्य रचना छे तो आपने याद राखीशु गोवर्धन राम त्रिपाठी अने मरनोत्तर प्रकाशित अने अदूरी रहेली तेमनी कृती होय तो तियेचे साक्षर जीवन अने जे वर्ष ओगनिसोने ओगनिसमा प्रकाशित थायती गोवर्धन राम त्रिपाठी ना विविद्ध साहित्य सर्जनों निवात करिये तो सरस्वती चंद्र भाग एक थी चार महा नवल कथा अने त्यार पची अध्यात्म जीवन लिलावती जीवन कला नवल राम नो जीवन वृतांत क्षेमराज अने साध्वे आ तेमनी सहित्य क्रूतिवो तेमना काविय संग्र होनी वात करिये तो स्ने मुद्रा साक्षर जीवन ए रदै रूदित शत्कम ए नामे छे काविय संग्र अने यमना विवेचन ग्रंथोनी वात करिये तो कवी दयाराम नो अक्षर दे आ विवेचन ग्रंथनी रचना करी छ गोष्दन्राम त्रीपाठीए अने एवो रोजनिशी पन लगता आता तेमने क्या आत्म कत्मा निती परंतु तीवो ये जिये रोजनिशी लखी एनू नाम छे स्क्रेप्बोक गोवर्धन राम त्रीपाठी नी रोज निशी, कैया नम्य जानिती छे स्क्रेप बूक एमना अन्य सहीतिय सर्जनों नी वाद करिये तो मान चतुर औने धर्मलक्ष्मी, केटलाक महत्वना पात्रो गुण सुंदरी, सुंदर, धर्मलक्ष्मी, मान चतुर औने आ नवल कथा सरस्वती चंद्र भाग बे माथी निरुपाएला केटलाक महत्वना पात्रो छे अने गुजराती सहीतिय मा उत्कृष्ट प्रदान करवा बदल आपनी भारत सरकार द्वारा गोवर्दन राम त्रीपाठी ना मान मा 27 एप्रिल 2016 ना रोज एक टपाल टिकीट पन बहार पाडवामा आवी एती इमेज मा तमे जोईशगो छो गोवर्दन राम त्रीपाठी अने त्यमना मान मा 26 मा एक टपाल टिकीट बहार पाडवामा आवी एती अने अहीं लखेलू छे सरस्वची चंद्र अने सनेह मुद्रा एटले कि आए एक टेमना जे साहीत्य ग्रंथो छे एम नी पन अहीं इमेद छे अने आ साहीत्यकर नुअवसान 4 जान्युआरी 1907 ना रोज मुंबई मुका में थाई वोतू परिच्यमा आ साहीत्यकर ने ध्यानमाराकी ने केटलाग प्रेश्णो पन हाईलाइक थएला ए प्रेश्णो केवा आता के गुजराती साहीत्य परिशदना प्रथम अध्यक्षकोन अता गोवर्दन राम त्रिपाठी गुजरातनी प्रथम महा नवल कथा सरस्वती चंद्रना लेखक कौन छे गोवर्दन राम त्रिपाठी अने सरस्वती चंद्र एक कौनी साहीत्य कृती छे गोवर्दन राम त्रिपाठी नी गुजराती साहित्य परिशदनू प्रथम अधिवेशन सन ओगनी सोने पांच मा कोणना प्रमोख पणा नीचे मलेलू होतु परिक्षमा फरीवार प्रश्ण रिपीट थयो औने जवाब बने गोवर्धन राम त्रीपाठी जोयूने मित्रो केटला महत्वना साहित्यकार तो एना विशे तमे कैंक विशेश जानता हो तो नीचे कमेंट सेक्षन मा लखवानू न बुलता आगलवाद करिये आपने दिन विशेश नी तो आजे छे 20 मी ओक्टोबर औने 20 मी ओक्टोबर ने विश्वा आकडा दिवस्तरी के उजवामा आवे छे अंग्रेजीमा कहिए तो वल्डा स्टेटेक्स्टिक्स डे क्यारे उजवाई छे 20 मी ओक्टोबर औने संयुक्त राष्ट्र संगना UNSC एटले के United Nations स्टेटेक्स्टिकल कमिशन द्वारा वर्ष 2010 मा 20 ओक्टोबर ने विश्वा आकडा दिवस्तरी के जाहेर करियो हतो मित्रो आ येवो दिवस छे 10 वर्षेन थी उजवातो 5 वर्षे एक वार उजवाई छे 2010 मा उजवायो त्यार पची 2015 मा औने आ वर्षे 2020 मा तो विश्वा आकडा दिवस अत्यार सुधीमा केटली वार उजवायो 3 वार जुवा विश्वा आकडा दिवस दर 5 वर्षे उजवामा आवे छे सव प्रथमवार वर्ष 2010 मा औने बीजो वर्ष 2015 मा उजवायो तो आ वर्षे वर्ष 2020 मा त्रीजो विश्वा आकडा दिवस उजवामा अविरयो छे अने विश्वा आकडा दिवस उजवानों मुख्य येतूशो रहेलो छे, आकडा अने सारी माहिती समाजना तम्माम वर्ग माटे सुचित निरणयों लिवा माटे अनिवारिय छे, त्यानू महत्वत दर्शावानों छे अने एवो प्रश्ण पुछाए के राष्ट्रिय आकडा दिवस क्यारे उजवाम आवे छे, तो 39 जुन्ना रोज, राष्ट्रिय आकडा दिवस उजवाम आवे छे, अने जे भारतिय आकडा शास्त्रिय वा, PC महल नोबिस नी यादमा, त्यामना जन्म दिवस पर उजवाई अने PC महल नोबिस नुँ पुरुनामशू छे प्रशांत चंद्र महल नोबिस, अने PC महल नोबिस ने मोडर न स्टेटेश्टिक्स ना पीता तरीके पन उलखवाम आवे छे, मित्रो खास याद राखिये, मोडर न स्टेटेश्टिक्स ना पीता तरीके कोने उलखवाम आव चेज़े PC महल नौबिस ने अने विश्वा आकडा दिवस 2029 नी थीम शु राखवा मा आवी थी इमेज मा तमें वांची शगो छो बेटर डेटा, बेटर लाइज, शो, बेटर डेटा, बेटर लाइज, जे 2021 नी थीम हती, पर नतुँ आ विश्वा आकड़ा दिवस वर्ष 2020 नी थीम शू राखवा मा आवी छे, इमेज मा पन जो इशको छो, ए थीम शे, Connecting the World with Data, We Can Trust, फरी एकवार, Connecting the World with Data, We Can Trust, जे 2020 ना आव वर्ष टेटर डेटर नी थीम राखवा मा आवी छे, ए पन याद राखे, अने UNSC नू पूरु नामशू धाये छे, United Nations Statistical Commission, अने UNSC नू हेड़कवाटर ग्यावेलू छे, अमेरिकाना न्यू योर्क मा, UNSC नी स्थापना क्यार थाईती, ओग नी सोने सुड़तालीस, अने UNSC नी पेरेंट संस्था, एलेके मात्रू संस्था कई छे, संयुक्त राष्ट्रानी सामाजिक अने आर्थिक परिशद, आ UNSC नी मात्रू संस्था छे, त्यार पछी मित्रो, एवो जियक महत्वनो दिवस, अने त्यानू नाम छे, विश्व अस्टियो पोरोसिस दिवस, पहली वखत कदाच, नाम सामबलता आशो, अने बोलवामा पन जिब खचकाई, विश्व अस्टियो पोरोसिस दिवस, दर वर्ष्ये क्यारे उजवमा अने वर्ष 1907 थी, आ दिवस I.O.F. एलेके इंटरनेशनल अस्टियो पोरोसिस फाउंडेशन द्वारा उजवमा आवे छे, कोना दवरा उजवमा आवे छे, इंटरनेशनल अस्टियो पोरोसिस फाउंडेशन द्वारा, अने आ दिवस दर वर्ष्ये क्यारे उजवमा आव जी हा मित्रो जे वी रिते उमर वत्ती जाई ए वी रिते हाड का गलता जाई छे औने कम जोर पड़े छे औने एने यादगीरी रुपे आ दिवस उजवमा आवे छे के उमर वत्ता ओस्टियो पोरोसिस एले के हाड का गलवानी समस्या मां 100 माथी सित्यर महिला औने 30 सपड़ाई जाई छे एले के समय जता आ हाड काना सांधाना दुखावा थाए औने परिणामे हाड का सपड़ाई जाई छे औने आ रोग मा हाड कू पातलू थवानी साथे तूटुवानो जोखम पन रहेलू छे IOF एले के International Osteoporosis Foundation नो मुख्याले क्या आवेलू छे स्वीजर लेन मा आवेलू छे मित्रो क्या कने स्वीजर लेन मा आवेलू छे तो मित्रो आजे तमे जोई होशे के साही इत्यकार एवा गोवर्दनराम त्रीपाठी ने गयात करिया औने साथे साथे बे महत्वना आंतर राष्ट्रिय दिवस परिक्षाने अनुलक्षी ने तमाम कंटेन हतु केकलू याद राक्यू औने जो तमे याद राक्यू होई तो एज़्जू सपर नी प्लेश्टोर उपर एक एप्लिकेशन छे नाम एज़्जू सपराच छे तिये डाउनलोड करो औने एना उपर आ वीडियो साथे सबंधित एक क्वीज मुकवम आवे छे आ क्वीज रमशो तो तमने ख्याल आवशे के वीडियो माथी तमे केकलू आत्मा साथ करी शक्या चालो मित्रो हवे तमे क्वीज रमशो आव तेकले मलेशू एक नवा दीन विशेश साथे एक नवा व्यक्ति साथे त्यां सुझीर जलेए टेक केर एंड जय हिंद